नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका पाथफाइंडर में। कल हम लोगों ने Chemistry में पार्ट वन पढ़ा था, जिसमें हम लोगों ने बेसिक्स जाने की जो है पदार्थों के जो है कितने प्रकार होते हैं, परमाणु और अणु क्या होते हैं। तो आज हम लोग उसको कंटिन्यू करेंगे। आज हम लोग नाभिकीय संरचना और समस्थानिक और जो है किस प्रकार से संयोजकता निर्धारित होती किसी परमाणु की, तो ये सब के बारे में आज हम जो है पार्ट सेकंड में डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप जो है हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के लिए Pathfinder study point direct लिखे, एट द रेट लगा के, या डायरेक्ट भी सर्च में डालेंगे तो आ जाएगा। तो उससे आप पाथफाइंडर का जो है टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट है W W W Onlineexamtyari dot com, जिस पे जो है हम लोग करंट अफेयर्स, टेस्ट और बाकी जो Study मटेरियल जो है अपने ग्रुप से रिलेटेड जो है अपडेट करते रहते हैं। और ये मेरी बुक के बारे में है जो आपके सामने है, तो इसको आप परचेज करने के लिए अमेजॉन से या आपके शहर में जो है जो भी बड़े बुक स्टोर होंगे वहाँ पर जो है ये मिल जाएगा। तो इन सब चीज़ों का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। एक अनुरोध और है कि जो है आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, केवल व्यू करते हैं। तो अगर आपको कंटेंट पसंद आता है और आप चाहते हैं कि पूरी एक सीरीज़ से चीज़ों को देखें, तो उसके लिए जो है आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ये मेरा रिक्वेस्ट है आपसे। और चलिए आज का हम स्टार्ट करते हैं टॉपिक। तो कल हम लोगों ने देखा था कि जो है जो परमाणु होता है किसी भी जो है पदार्थ का जो है, तो उसके नाभिक में जो है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। जो आपके सामने डायग्राम है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन उसके जो है नाभिक में पाए जाते हैं, यानी न्यूक्लियस में पाए जाते हैं। और जो इलेक्ट्रॉन होता है वो बाहर जो है जो है एक निश्चित जो है पथ पर जो है अपना चक्कर लगाता रहता है चारों तरफ से। और जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं, प्रोटॉन इसमें से जो है पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन जो है इस पे जो है कोई भी चार्ज नहीं होता, यानी इसको हम न्यूट्रल कह सकते हैं। और इलेक्ट्रॉन जो है निगेटिवली चार्ज होता है। तो ये जो है बेसिक बात हो गई। अब आज हम आज देखेंगे कि इन कणों के और subatomic particles कौन-कौन से होते हैं, फिर उसके आगे जो है और भी चीज़ें हैं। तो न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की थी 1932 में, और इलेक्ट्रॉन की खोज थॉम्सन ने की थी 1897 में। ये सब फैक्ट जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। और अगर आप UPPSC नहीं भी दे रहे हैं, कोई भी वनडे और एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो उसमें तो बहुत ज़्यादा ये फैक्ट ही आते हैं सीधे सीधे। पॉजिट्रॉन की खोज एंडरसन ने की थी 1932 में। परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहते हैं, जैसे कि मैंने बताया कि जो है न्यूट्रॉन एक अस्थायी कण है, क्योंकि इस पर कोई चार्ज नहीं होता, ये बहुत जल्दी से जो है जो है बनता है और जो है बहुत जल्दी जो है ये फिर नए रूप में चेंज होता रहता है। और ऐसी प्रकाश किरण या लेज़र बीम जो है, ऐसी जो है लाइट बीम जो अत्यंत दिशिक हो, मतलब जो है एक यूनिडायरेक्शनल हो, वो लेज़र कहलाती है। मतलब उसकी जो है बीम बहुत ही फोकस्ड होती है और लेज़र जो है सदा अपसारी होती है। तो ये लेज़र के बारे में हो गया। नाभिक का आकार जो है कई बार पूछा गया है, ten to the power minus fifteen metre होता है। जो न्यूक्लियस होता है जो है उसका आकार जो है ten to power minus fifteen metre होता है। जिस तत्व में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन हो, उस तत्व की जो है द्रव्यमान संख्या या atomic mass जो है वो कितना होगा? चार होगा। तो atomic mass क्या होता है, अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है। तो atomic mass या जो है द्रव्यमान संख्या जो है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, प्रोटॉन को पी से और न्यूट्रॉन को एन से डिनोट करते हैं, इनका जो जोड़ होता है वो atomic mass होता है। तो इस केस में क्या है, दो प्रोटॉन हैं यानी दो प्रोटॉन हो गए और दो न्यूट्रॉन हैं, तो इस तरह से कुल चार जो है atomic mass हो गया उसका। तो atomic mass का मतलब ही हो गया कि जो उसके नाभिक में, नाभिक में कौन-कौन से होते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का जो जोड़ होता है वही उसका जो है द्रव्यमान संख्या हो जाती है। लेकिन अगर बात करें परमाणु क्रमांक की, तो परमाणु क्रमांक जो है प्रोटॉन के नंबर्स के बराबर होता है। परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक परमाणु के प्रोटॉन यानी धनावेश की संख्या को ही कहते हैं। तो इस केस में क्या हो गया, दो प्रोटॉन पाए जा रहे हैं यानी दो जो है इसका जो है प्रोटॉन ही इसका धनावेश होता है। तो अगर atomic number या परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या तीनों एक ही चीज़ें हैं, अगर इसकी बात करें तो इसका atomic number कितना हो गया, दो हो गया। दूसरी चीज़, चूँकि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन P बराबर E, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन जो है वैल्यू में बराबर होते हैं, बस इसका जो है जो चिन्ह होता है वो ऋणात्मक होता है, प्रोटॉन पॉजिटिव होता है, इलेक्ट्रॉन निगेटिव होता है। तो अगर कहीं पर इलेक्ट्रॉन केवल दिया है कि किसी तत्व का में दो इलेक्ट्रॉन हैं तो उसका परमाणु क्रमांक क्या होगा, तो ऐसी स्थिति में जो है इलेक्ट्रॉन पता होने पर भी आप परमाणु क्रमांक बता सकते हैं कि atomic number उसका इस केस में जो है जैसे दो होगा। तो और हाइड्रोजन का जो नाभिक होता है, हाइड्रोजन परमाणु का, उसमें एक ही प्रोटॉन होता है। फिर <clears throat> वही बात है कि परमाणु भार जो है फिर से डिफाइन किया गया है कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की सम्मिलित संख्या, यानी atomic mass जो है, जो पीछे हमने लिखा था, atomic mass जो है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को मिलाकर जो वैल्यू आती है वो होती है। और इलेक्ट्रॉन हमेशा एक यूनिट ऋणावेश यानी निगेटिव चार्ज जो है वहन करता है। तो <clears throat> अब जो क्वेश्चंस आते हैं पेपर में, यहाँ पर एक दो एग्जाम्पल के माध्यम से आपको स्पष्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि यही क्वेश्चन जो है ज़्यादातर पूछे जाते हैं। मान लीजिए किसी का जो है न्यूट्रॉन की संख्या दी हुई है, न्यूट्रॉन कितने हैं उसमें छः हैं। तो ऐसी स्थिति में अगर उसमें पूछा जाता है कि इसका परमाणु क्रमांक क्या होगा, परमाणु क्रमांक या atomic number, ए एन मैं लिख देता हूँ शॉर्ट में। तो जैसा कि पहले बताया कि न्यूट्रॉन क्या होता है, धनात्मक होता है, और परमाणु क्रमांक क्या होता है, जो धनात्मक चार्ज होता है किसी परमाणु पर वही उसका जो है परमाणु क्रमांक होता है। तो ये जो छः है ये क्या हो जाएगा, यही इसका जो है परमाणु क्रमांक हो जाएगा। अब एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर इसी परमाणु इसी परमाणु में जो भी जिसमें न्यूट्रॉन छः हैं और इसमें जो है प्रो सॉरी ये न्यूट्रॉन नहीं है, प्रोटॉन मुझे लिखना चाहिए था, गलती हो गई है। प्रोटॉन जो है ये धनात्मक चार्ज होता है, तो पर प्रोटॉन का जितना नंबर होता है उतना ही परमाणु क्रमांक हो जाता है, तो छः हो गया। अब यहीं पर अगर न्यूट्रॉन की बात करें कि इसमें न्यूट्रॉन के नंबर भी दिया है, मान लीजिए न्यूट्रॉन कितना है, न्यूट्रॉन भी छः है। तो ऐसी स्थिति में अगर परमाणु भार पूछा जाए आपसे, परमाणु भार कितना होना चाहिए, तो परमाणु भार मतलब प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, यानी छः प्लस छः बराबर बारह, तो ये जो है इसका परमाणु भार हो गया। अब अगर इसी क्वेश्चन में पूछा जाए कि छः प्रोटॉन है, छः न्यूट्रॉन है, तो इलेक्ट्रॉन की कितनी संख्या होगी, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या हमेशा प्रोटॉन के बराबर होगी, बस उसका चार्ज अलग होता है। तो प्रोटॉन छः है, पॉजिटिव चार्ज है, तो इलेक्ट्रॉन भी छः होगा, लेकिन बस निगेटिव चार्ज में होगा। तो कि ख़त्म हो गई। तो आप समझ लीजिए Chemistry में जो है आपने बहुत कुछ सीख लिया जो है, क्योंकि आप सबसे पहले बात करते हैं प्रोटॉन की। प्रोटॉन की जितनी भी संख्या होती है वो क्या कहलाती है, परमाणु संख्या। परमाणु संख्या जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं atomic number. फिर प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन क्या होता है, परमाणु भार, जो कि क्या होता है <clears throat> atomic mass, यानी ए एम हम इसको लिख सकते हैं। और तीसरी चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जितना प्रोटॉन होगा किसी भी परमाणु के नाभिक में उतना ही उसमें इलेक्ट्रॉन होगा। तो अगर तीन चीज़ें आप समझ में आ गई तो जो इस पर न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं वो आप जो है आसानी से समझ जाएंगे। अब हम बात करते हैं वैलेंसी की। वैलेंसी या संयोजकता।
संयोजकता क्या होती है? तो जैसे कि जो atomic number होता है, मान लीजिए हम अगर बात करें हीलियम के परमाणु की, तो हीलियम का जो है परमाणु क्रमांक कितना होता है? दो होता है। संयोजकता के लिए हमको परमाणु क्रमांक की ही जरूरत पड़ती है। तो अगर हीलियम का परमाणु क्रमांक दो है तो इसकी संयोजकता दो हो जाएगी। तो इसका नियम क्या होता है? दो आठ आठ ये सीरीज चलती है और इसमें शर्त ये होती है कि जो सबसे बाहरी कक्षा होगी इलेक्ट्रॉन की, उसमें आठ से ज़्यादा आठ से ज़्यादा जो है इलेक्ट्रॉन नहीं रह सकते हैं। तो अगर अब हम किसी बड़े उसकी बात करें तो मान लीजिए नियॉन, नियॉन जिसमें दस परमाणु क्रमांक होता है, तो अगर हम इसका विन्यास बनाएंगे तो पहली कक्षा में हमेशा दो होते हैं, उसकी बाद की कक्षाओं में आठ होते हैं। तो पहले हमने दो लिख लिया और अब बचे कितने इलेक्ट्रॉन? आठ। तो नियॉन क्या हो गया कि संयोजकता जो है जो है अब इसका चूंकि ये फुलफिल है तो इसकी संयोजकता जो है जीरो हो गई, क्योंकि नियॉन एक अक्रिय gas है। वहीं पर अगर हम मैग्नीशियम की बात, मैग्नीज की बात करें बारह, तो बारह जो है, बारह को हम किस तरह से लिखेंगे? दो आठ और दो। तो इसमें दो क्या हो गया, ये सबसे बाह्य कक्षा में इलेक्ट्रॉन है, तो यही इसकी जो है संयोजकता हो गई। इसकी संयोजकता कितनी हो गई? दो हो गई। लेकिन इसके कुछ और अपवाद भी हैं। अगर क्लोरीन की हम बात करते हैं, क्लोरीन जिसका जो है परमाणु क्रमांक कितना होता है? सत्रह होता है। तो क्लोरीन को अगर हम बांटते हैं तो किस तरह से बांटेंगे? दो आठ आठ दो दस हो गया, अब बचे कितने? सात। <clears throat> तो इसकी बाहरी कक्षा में कितने आ रहे हैं? सात आ रहे हैं। लेकिन अब इसके लिए सुविधाजनक क्या है, ये एक इलेक्ट्रॉन अगर प्राप्त कर ले तो इसकी जो है कक्षा में जो है इसकी संयोजकता पूर्ण हो जाएगी, यानी बाहरी कक्ष जो है उसमें आठ हो जाएगा। तो इस इस दशा में इसकी संयोजकता कितनी? एक हो जाएगी, यानी एक इसको प्राप्त, जहाँ पर प्राप्त करना ज़्यादा आसान है, क्योंकि इसमें जो है अब अगर इसको दो दो जो है इलेक्ट्रॉन या सात इलेक्ट्रॉन बाहर भेजने से अच्छा है कि वो एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर ले, तो उसकी जो है कक्षा पूरी हो जाएगी। तो अगर बाहरी कक्षा में सात थे तो एक प्राप्त करके आठ हो जाएगा, इस तरह से उसकी संयोजकता एक हो जाएगी। वहीं पर अगर हम सोडियम की बात करें, सोडियम जो है, सोडियम का ग्यारह होता है परमाणु क्रमांक, तो ग्यारह को हम कैसे लिखेंगे? दो आठ और एक। बाह्य कक्षा में कितना आ रहा है? एक। अब इसमें सात प्राप्त नहीं किया जा सकता है, तो सात प्राप्त करना जो है कठिन है, इसलिए एक का क्या करेगा, ये त्याग करेगा, एक इलेक्ट्रॉन को जो है छोड़ देगा, तो इसकी संयोजकता कितनी कहलाएगी? एक कहलाएगी। तो मुझे लगता है कि आपको ये चीज़ समझ में आ आ गई होगी कि संयोजकता जो है कैसे जो है होती है। बस उसके लिए हमको पता होना चाहिए उसका atomic number. Atomic number जो है उसी के आधार पे हम दो आठ आठ के आधार पर उसका विभाजन करते जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स का, और जो सबसे बाह्य कक्षा में इलेक्ट्रॉन आएंगे उसके आधार पे जो है संयोजकता निर्धारित हो जाएगी। बस इसमें शर्त क्या है, पहली शर्त है कि पहली कक्षा में दो से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं और अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की आठ से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं रह सकते हैं। अब हम समस्थानिक और समभारी की बात करेंगे, जिनको isotopes और isobars कहते हैं। तो isotopes क्या होते हैं, सबसे पहले हमको ये देखना है। समस्थानिक परमाणुओं में प्रोटॉनों की संख्या समान होती है, मतलब जो पॉजिटिव चार्ज होता है वो समान होता है, और इस जब पॉजिटिव चार्ज यानी प्रोटॉन समान होंगे तो क्या होगा, परमाणु क्रमांक एक समान होगा, क्योंकि प्रोटॉन की संख्या ही किसी भी पदार्थ का, किसी भी तत्व का जो है परमाणु क्रमांक होता है। यानी समस्थानिक में दो चीज़ें समान होंगी, पहली चीज़ क्या होगी, प्रोटॉन, और दूसरी चीज़ जो है प्रोटॉन के कारण जो है उस उतने ही जो है वैल्यू का उस पर जो है परमाणु क्रमांक होगा उसका। तो जिन भी तत्वों में पर या तो अगर कभी प्रोटॉन दिया हो तो प्रोटॉन समान हो, या परमाणु क्रमांक दिया हो तो परमाणु क्रमांक समान होना चाहिए। तो, तो प्रोटॉन समान है या परमाणु क्रमांक समान है तो हम उसको समस्थानिक कहेंगे या isotopes कहेंगे। और ऐसे दो तत्व जिसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न परंतु परमाणु भार या द्रव्यमान समान होता है। अब फिर आपने पीछे जो एक्सरसाइज की उससे आप बताइए द्रव्यमान संख्या या जो है परमाणु भार क्या हुआ। तो द्रव्यमान संख्या हम किसको किसको कहते थे, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को मिलाकर। <clears throat> तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होने से मतलब है कि प्रोटॉन की संख्या भिन्न हो, क्योंकि जितना प्रोटॉन होता है उतना ही इलेक्ट्रॉन होता है, बस उनमें चार्ज का अंतर होता है पॉजिटिव और निगेटिव का। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की जो सम्मिलित संख्या होती है उसको हम परमाणु भार, द्रव्यमान संख्या या atomic mass कहते हैं। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या समान होगी, इलेक्ट्रॉन की संख्या भिन्न होगी, ऐसी स्थिति में हम उनको समभारिक कहेंगे। कुल मिलाकर परमाणु भार समान होना चाहिए तो समभारिक है, और परमाणु क्रमांक समान हो तो समस्थानिक है। पोलोनियम एक ऐसा तत्व है जिसके सर्वाधिक समस्थानिक होते हैं, पोलोनियम के सर्वाधिक समस्थानिक होते हैं। फिर अब बात करते हैं आवर्त सारणी की। तो जो आवर्त सारणी बनाई गई जिसको हम पीरियोडिक टेबल कहते हैं, जितने भी तत्व हैं, मेटल्स, नॉन मेटल्स, निष्क्रिय गैसें, तो इनको एक क्रम में लगाया गया। और इसमें जो है परमाणु भार को, जो रशियन वैज्ञानिक डी आई मेंडलीफ थे, तो क्वेश्चन यही आता है कि मेंडलीफ की जो है जो आवर्त सारणी है उसमें आधार क्या है, तो उसमें परमाणु भार को आधार बनाया गया था, यानी उनको परमाणु भार के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया गया है। और वहीं पर अगर ब्रिटिश वैज्ञानिक मोस्ले की बात करें तो 1913 में उन्होंने परमाणु संख्या की खोज की थी और उन्होंने परमाणु आधुनिक आवर्त सारणी जो बनाई वो परमाणु संख्या के आधार पर बनाई गई। तो दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि मेंडलीफ की सारणी में परमाणु भार को आधार बनाया गया था और वहीं पर जो है आधुनिक आवर्त सारणी जो है जो मोस्ले ने 1913 में दी, उसमें जो है परमाणु संख्या को आधुनिक आवर्त सारणी का आधार बनाया गया। अब आधुनिक आवर्त सारणी में क्या-क्या होता है? सात आवर्त होते हैं, इनको यानी जिनको क्षैतिज कतारें कहते हैं, 18 वर्ग होते हैं और वहीं पर जो है मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी थी उसमें सात आवर्त और नौ वर्ग थे। तो इसमें थोड़ा सा डिफरेंस हो जाता है कि इनमें नौ की जगह 18 जो है वर्ग हैं आधुनिक आवर्त सारणी में। अब कुछ आवर्त सारणी के जो है रूल्स होते हैं जो उसमें फॉलो होते हैं, कुछ एक्सेप्शंस भी उसके आते हैं लेकिन जो समान रूप से फॉलो होते हैं। प्रत्येक आवर्त का प्रथम तत्व क्षार धातु होता है और अंतिम तत्व कोई निष्क्रिय गैस होता है। तो ये पहला रूल है। प्रत्येक आवर्त का प्रथम सदस्य, पहले आवर्त का प्रथम सदस्य हाइड्रोजन है, क्योंकि हाइड्रोजन की जो है संयोजकता कितनी है, हाइड्रोजन का जो परमाणु क्रमांक एक है। आवर्त में बाएँ से दाएँ, ये सब आपको लग रहा होगा कि जो है टफ है, लेकिन क्वेश्चन यहीं से आते हैं, इसलिए आपको इसको हर हाल में याद करना है। आवर्त में बाएँ से दाएँ जाने पर, अगर हम बाएँ से दाएँ जा रहे हैं मतलब इस डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो तत्व का धात्विक गुण जो है, मतलब जो मेटेलिक प्रॉपर्टीज है, वो कम होती जाएगी और तत्व की रासायनिक क्रियाशीलता घटती जाएगी और बाद में लास्ट में ये बढ़ती है। आवर्त में अगर बाएँ से दाएँ जाएँ तो विद्युत ऋणात्मकता का मान बढ़ता। सीधे सीधे क्वेश्चन यही आते हैं कि आवर्त सारणी में बाएँ से दाएँ जाने पर विद्युत ऋणात्मक बढ़ती है, घटती है, कोई असर नहीं पड़ता है। तो ये इस तरह से क्वेश्चन आते हैं जो कंफ्यूज करते हैं, लेकिन अगर आप इसको यहाँ पर समझ लेंगे अच्छे से तो आपको कभी ये चीज़ें नहीं भूलेंगी। तो बाएँ से दाएँ जाने पर विद्युत ऋणात्मकता का मान बढ़ता है और रासायनिक क्रियाशीलता घटती है, धात्विक गुण कम होते हैं और प्रथम आवर्त का प्रथम तत्व जो है कोई क्षार धातु होता है और अंतिम तत्व कोई निष्क्रिय गैस होती है। फिर कुछ और रूल्स हैं। आवर्त के आवर्त सारणी के किसी वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर, तो अब जो है इनकी बात हो रही है कि ऊपर से नीचे, क्योंकि आवर्त सारणी कुछ इस तरह से होती है।
तो इसमें इस तरह से हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों तरह की लाइंस होती हैं। तो अगर हम ऊपर से नीचे की ओर जा रहे हैं उसमें तो तत्व के धात्विक गुण में बढ़ेंगे, तत्व के धात्विक गुण बढ़ेंगे, ये पहला फीचर हो गया। धातुओं की क्रियाशीलता बढ़ेगी, अधातुओं की रासायनिक क्रियाशीलता में वृद्धि होगी। तो देखिए तीनों चीज़ें बढ़ रही हैं, इसलिए इसका आपको इस तरह से याद रखना है कि ऊपर से नीचे जाने में क्या-क्या चीज़ें बढ़ रही हैं। धात्विक गुण बढ़ रहा है, क्रियाशीलता बढ़ रही है और अधातुओं की भी क्रियाशीलता में वृद्धि हो रही है। फिर क्या-क्या चीज़ें घटती हैं, क्रियाशीलता में कमी आती है, इलेक्ट्रॉन प्राप्ति के मान में कमी आती है, विद्युत ऋणात्मकता में कमी आती है, आयनन विभव में कमी आती है <clears throat> और जो परमाणु का आकार होता है वो त्रिज्या में बढ़ता जाता है, यानी जो है ऊपर से नीचे जाते जाते जो नीचे के जो है सबसे वो स्थित हैं तत्व, उनका जो है परमाणु के आकार, मतलब परमाणु का आकार बड़ा होता है, यानी उनकी त्रिज्या बड़ी होती है। तो इसको अगर आपने याद रख लिया तो इसमें से जो है आपका एक क्वेश्चन जरूर आ सकता है, जो कि Chemistry का जो है बहुत फेवरेट क्वेश्चन है किसी भी वनडे एग्जाम में। फिर अब हम परमाणु की संरचना पर जो है डिटेल बात करते हैं। तो सर जॉन डाल्टन ने 1830 में बताया था कि प्रत्येक पदार्थ छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना है जिनको परमाणु कहते हैं। सबसे पहले अगर बात की जाए तो हमारे जो भारत के ऋषि मुनि थे महर्षि कणाद, क्योंकि जो भी अच्छी बुक्स हैं उनमें इस, इनका जो है रेफरेंस जरूर मिलता है। इन्होंने भी यही कहा था कि जो है सबसे पहले परमाणु के बारे में संकल्पना दी थी कि जो है ब्रह्मांड का हर तत्व जो है एक छोटे सूक्ष्म तत्वों से मिलकर बना है। अब उन्होंने उसका नाम अणु या परमाणु नहीं दिया था, लेकिन उन्होंने उसको कण कहा था उस समय। तो उसके बाद जॉन डाल्टन ने बताया 1932 के पूर्व तक इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन को ही मूल कण माना जाता था। ये माना जाता था कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन ही मूल कण हैं और इनके अलावा कुछ नहीं पाया जाता किसी भी परमाणु में। परंतु अब तक लगभग 30 मूल कणों की खोज हो, हो चुकी है, जिसमें आप जानते हैं मेसान, पॉजिट्रॉन और <clears throat> नए नए हिग्स बोसान, ये सब जो है खोजे गए हैं। और अभी भी नए नए जो है पार्टिकल्स जो है इसके अंदर जो है कण फंडामेंटल पार्टिकल्स खोजे जाते हैं। तो अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से मूल कण हैं और उनकी विशेषताएं क्या हैं, जहाँ से क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं। इलेक्ट्रॉन की खोज 1897 में जे जे थॉम्सन द्वारा की गई थी। इन्हें आधुनिक भौतिकी का जनक कहा जाता है, the father of modern physics भी कहते हैं इनको। इलेक्ट्रॉन ऋण आवेशित होते हैं, निगेटिवली चार्ज होते हैं, ये सब आपको बता चुका हूँ मैं। अब द्रव्यमान, और इस पे जरूर पूछा जाता है, इसका द्रव्यमान जो होता है इलेक्ट्रॉन का 9.1 into ten to power minus thirteen kilogram. और इस पर जो चार्ज होता है वो एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस उन्नीस कूलम्ब, कूलम्ब का ऋण आवेश होता है, ये याद रखना जरूरी है। तो ये दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि इसका द्रव्यमान जो है इतना होता है और इस पे जो है इतने कूलम्ब का जो है ऋण आवेश होता है। अब आगे हम लेते हैं प्रोटॉन। प्रोटॉन जो है, जो कि आप जानते हैं पॉजिटिवली चार्ज होता है, इसकी खोज 1896 में गोल्डस्टीन द्वारा की गई थी, लेकिन इस मूल कण का जो नामकरण जो किया गया था वो रदरफोर्ड ने किया था। यह एक धनावेशित कण है जिस पर 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb का धनावेश होता है। तो ये जो चार्ज की यहाँ पर बात हो रही है कि one point ten to the power minus six इस पर चार्ज है पॉजिटिव, तो इसमें बस आपको इसका उल्टा याद रखना है कि इतना ही चार्ज जो है इलेक्ट्रॉन पर होता है, लेकिन वो निगेटिव होता है क्योंकि दोनों में पे जो है सेम चार्ज होता है। अब इसके द्रव्यमान की बात करें तो one to the power six into ten to power minus ten power minus twenty seven kilogram इसका जो है <clears throat> प्रोटॉन का द्रव्यमान हो गया या मास हो गया। न्यूट्रॉन की बात करें जो जो है उदासीन कण होता है, न्यूट्रल कण होता है, उस पर कोई चार्ज नहीं होता है। तो इसकी खोज की थी चैडविक ने, जो आवेश रहित कण होता है। यह परमाणु के नाभिक में रहता है, ये एक अस्थायी मूल कण है और इसका जीवन काल लगभग सत्रह मिनट का होता है। तो ये न्यूट्रॉन के बारे में हो गया है। अब पॉजिट्रॉन की खोज एंडरसन ने की, जो मैं पहले बता चुका हूँ 1832 में। पॉजिट्रॉन क्या होता है? ये धन आवेशित कण होता है। जब भी कोई भी चीज़ पढ़िए, वैसे आप इसको पॉजिट्रॉन यानी पॉजिटिव से ही आप अनुमान लगा सकते हैं कि ये एक धन आवेशित कण है और इसका द्रव्यमान तथा आवेश इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है। तो दोनों चीज़ें सेम हो गई, किसके बराबर हो गया, यानी ये इलेक्ट्रॉन का एंटी कण हो गया। तो अगर आपको इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान और आवेश पता है तो आप सीधा-सीधा उसका उल्टा बता देंगे कि पॉजिटिव निगेटिव चार्ज में उतना ही पॉजिट्रॉन पर होता है। और ये पॉजिट्रॉन किसको बैलेंस करता है? इलेक्ट्रॉन को बैलेंस करता है, क्योंकि सेम चार्ज और सेम मास होता है, इसलिए इसको इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल भी कहते हैं। अब न्यूट्रिनो की बात करते हैं। न्यूट्रिनो की खोज 1930 में पाउली द्वारा की गई और यह ये द्रव्यमान व आवेश रहित, मतलब इसमें ना कोई द्रव्यमान होता है ना कोई आवेश होता है। न्यूट्रिनो एवं एंटी न्यूट्रिनो, न्यूट्रिनो का जो एंटी पार्टिकल है वो कौन सा एंटी न्यूट्रिनो है, का चक्रण एक दूसरे के विपरीत दिशा में होता है। देखिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो जिनकी व्याख्या अगर की जाए तो बहुत ही बड़े स्तर पर करनी पड़ेगी, क्योंकि अब इसमें कहा गया है कि इसमें ना कोई द्रव्यमान होता है ना कोई आवेश होता है। तो ऐसी स्थिति में इसके एग्जिस्टेंस कैसे होता है? तो ये कुछ खास एक्सपेरिमेंट्स के द्वारा ये ऐसा शो होता है। और जब ऐसा होता है तो चूँकि न्यूट्रा न्यूट्रिनो और एंटी न्यूट्रिनो यहाँ पर एक दूसरे के पूरक कण है, यानी एंटी कण है, यानी जो ये इसके विपरीत स्पिन करता है, तो ये इसको एक दूसरे को बैलेंस करते हैं यहाँ पर। क्योंकि कोई भी सिस्टम हो, कहीं भी मॉलिक्यूल की अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पर बैलेंसिंग बहुत ज़रूरी है, खासकर चार्ज की, चार्ज की, मास की, तभी वो इस एक स्थायी कण की तरह बिहेव कर पाएगा। पाई मेसान, इसकी खोज 1935 में एच युकावा द्वारा की गई। यह धनात्मक और ऋणात्मक दोनों प्रकार का होता है। यह एक अस्थायी मूल कण है। इसका जीवन काल 10 की घात माइनस आठ सेकेंड यानी ten to power minus eight second होता है और इसका इलेक्ट्रॉन से द्रव्यमान जो है दो सौ चौहत्तर गुना होता है। ये सब सब एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है कि इसका द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन से दो सौ चौहत्तर गुना होता है। फिर हम बात करते हैं फोटान की। तो फोटान इसके अस्तित्व की व्याख्या किसने की? अल्बर्ट आइंस्टीन ने की। और जो प्लैंक थ्योरी दी थी, प्लैंक ने जो थ्योरी दी थी उस उसी की व्याख्या में इन्होंने फोटान की व्याख्या की। फोटान क्या होते हैं आप जानते हैं, जो प्रकाश जो सीधी रेखा में चलता है तो उसमें जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो ऊर्जा के बंडल्स में जो है व्यवस्थित होते हैं। तो ये ऊर्जा के बंडल होते हैं, एनर्जी के पैकेट्स होते हैं जो प्रकाश की चाल से गतिमान होते हैं। सभी विद्युत चुम्बकीय किरणों का निर्माण फोटान कण से होता है और इसका विराम द्रव्यमान शून्य होता है। मतलब अगर इसको विराम में रख दिया जाए, शून्य, ये प्रकाश की चाल से ना चल रहा हो तो शून्य होगा इसका द्रव्यमान। हिग्स बोसान कण जो है, जो अभी हाल ही में खोजा गया था 2012 में, तो ये आधुनिक भौतिकी की नवीनतम खोज है। इसे गॉड पार्टिकल की भी संज्ञा दी गई है। इसका कण का नाम कैसे हुआ? पीटर हिग्स और भारतीय वैज्ञानिक सत्येंद्र नाथ बोस ने के द्वारा हुआ है। तो हिग्स बोसान जो है, हिग्स जो है लिया गया पीटर हिग्स से, और आगे जो बोसान लगाया गया वो बोस से जो है बोसान को जो है लगाया गया, तो हिग्स बोसान इसका नाम दिया गया दोनों साइंटिस्टों को मिलाकर। इसकी खोज जो है दो चार जुलाई 2012 को हुई थी। ये एक पॉजिटिव चार्ज कण है जिस पर अभी शोध कार्य जारी है, क्योंकि जो रसिया में जो है लॉर्ड हेड्रॉइड कोलाइजन मशीन लगाई गई थी समुद्र के नीचे, और सॉरी भूमिगत जो है बनाई गई थी अंडरग्राउंड, तो उसमें इसी पर रिसर्च चल रहा है जो अभी तक जारी है। फिर अब हम नाभिकीय संलयन और नाभिकीय विखंडन की बात कर लेते हैं।
एक नाभिक का दो हल्के नाभिकों में टूटना नाभिकीय विखंडन कहलाता है, यानी न्यूक्लियर फिशन जिसको कहते हैं। और परमाणु बम जो होता है वो इसी सिद्धांत पर कार्य करता है। दो हल्के नाभिक मिलाकर एक नाभिक का निर्माण करते हैं तथा ऊर्जा मुक्त करते हैं। इस क्रिया को क्या कहते हैं? नाभिकीय संलयन, यानी दो जो है नाभिक जो है मिलकर जो है जब मिलते हैं तो उनसे भी ऊर्जा विमुक्त होती है, उसको न्यूक्लियर फिजन कहते हैं। और जो हाइड्रोजन बम होता है वो नाभिकीय संलयन या न्यूक्लियर फिशन के सिद्धांत पर आधारित होता है। सबसे पहले नाभिकीय रिएक्टर फर्मी ने, फर्मी एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने एक नाभिकीय रिएक्टर या न्यूक्लियर रिएक्टर बनाया था। सर्व सर्वप्राचीन शैल समूह की आयु जो है के आर विधि से आकी जाती है। रेडियो सक्रियता का पदार्थ कौन कौन से हैं? रेडियो सक्रिय पदार्थ जो है अल्फा, बीटा और गामा किरणें जो है उत्सर्जित करते हैं, जो भी रेडियो सक्रिय पदार्थ हैं, जैसे कि आपका यूरेनियम हो गया, पोलोनियम हो गया, तो ये सब जो है इनसे लगातार जो है अल्फा, बीटा और गामा किरणों का उत्सर्जन होता रहता है। तो दोस्तों आज के लेक्चर में इतना ही। आगे हम जो है अभी नाभिकीय भौतिकी की बात करेंगे, जो रेडियो एक्टिविटी है। एक क्वेश्चन बहुत पेक्यूलियर आता है कि रेडियो एक्टिविटी जो है उसमें कैसे हम पता लगाएं कि किसी अगर हमको रेडियो अर्धायु दी हुई है, हाफ ईयर किसी का दिया हुआ है, तो कितने सालों में जो है कितने गुना जो है कम हो जाएगा। तो इन सबको कैसे सॉल्व करते हैं वो मैं अगले लेक्चर में बताऊंगा। उसके अलावा जो भी अन्य चीज़ें हैं नाभिकीय भौतिकी की, उनसे जुड़ी हुई सब चीज़ें नेक्स्ट लेक्चर में। तो अगला लेक्चर नाभिकीय भौतिकी का, नाभिकीय रसायन का जो आखिरी लेक्चर होगा, उसके बाद हम कोई नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, तो उसको ज़रूर देखिएगा। अगर आपने पहला अभी तक सेगमेंट नहीं देखा तो उसको ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि कोई भी चैप्टर जब हम स्टार्ट करते हैं तो उसकी जो है पहला जो है जो बेस होता है वो पहले चैप्टर से ही स्टार्ट होता है और उसको देखना ज़रूरी होता है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर जल्दी मिलते हैं नए सेगमेंट में। नमस्कार, धन्यवाद।